आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में हमें अखबारों और टीवी में ऐसी खबरें आती हैं, जिनमें पता चलता है कि किसी ने इस शख्स का अकाउंट ऑनलाइन खाली साफ कर दिया है। इनमें कई वरिष्ठ नागरिक, सेवादार, व्यापारी या शिक्षित लोग भी हैं, जिन्हें इस बात की जानकारी नहीं है कि उनके साथ ऐसा कोई फ्रॉड हो सकता है। ठगों ने online fraud करने के कई नए तरीके ईजाद किए हैं, जिसके बारे में आम लोग सोच भी नहीं सकते। इस Video में हम phishing, नकली ऑनलाइन स्टोर, social engineering और मेलवेयर हमलों सहित कुछ सबसे सामान्य प्रकार की ऑनलाइन धोखाधड़ी का अवलोकन प्रदान करेंगे। लेकिन इतना ही नहीं, हम आपको ऑनलाइन धोखाधड़ी को रोकने और खुद को शिकार बनने से बचाने के लिए व्यावहारिक टिप्स और रणनीतियां भी देंगे। आए शुरू करें। कौन कौन से है online fraud? One. Email fraud. Email fraud एक प्रकार का online fraud है जो कई तरह से किया जाता है। आमतौर पर ईमेल धोखाधड़ी अक्सर बैंकों, ई कॉमर्स वेबसाइटों और साइबर अपराधियों द्वारा बनाए गए नकली ईमेल के माध्यम से होती है। यह धोखेबाज आमतौर पर आपको यह बताने के लिए एक ईमेल या मैसेज भेजता है कि आपके बैंक खाते में कुछ समस्या है और आपको जल्द से जल्द अपने खाते की रिपोर्ट करनी चाहिए। वे आपको एक लिंक भेजते हैं जहां आपसे आपकी खाता जानकारी भरने के लिए कहा जाता है। जब आप वहां जाते हैं तो आपको एक नकली वेबसाइट पर भेज दिया जाता है, जहां आपसे आपकी खाता जानकारी दर्ज करने के लिए कहा जाता है। ऐसे में आप अपनी जानकारी और पैसे के नुकसान के शिकार हो सकते हैं। Two. Online shopping fraud. Online shopping fraud एक और तरीका है जो online fraud का एक बड़ा हिस्सा है। ऑनलाइन शॉपिंग फ्रॉड में आमतौर पर आपके ईमेल बॉक्स में भेजे गए लिंक या ऐप्स के जरिए दुकानों के नाम पर ठगी करने की कोशिश की जाती है। जब आप उन लिंक्स पर क्लिक करते हैं तो आप एक नकली दुकान पर रिडायरेक्ट हो जाते हैं जहां आपको वे उत्पाद दिखाए जाते हैं जिन्हें आप खरीदने वाले हैं। जब आप वहां से उत्पाद खरीदने जाते हैं तो आपको भुगतान करना होता है। जब आप भुगतान करते हैं तो वे उस वेबसाइट से गायब हो जाते हैं और आपको कुछ नहीं मिलता है। Three. Facebook fraud. Facebook एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जो आज के समय में काफी लोकप्रिय हो चुका है। फेसबुक फ्रॉड एक अन्य प्रकार का online fraud है जो फेसबुक के माध्यम से किया जाता है। फेसबुक फ्रॉड में कोई अनजान व्यक्ति आपसे दोस्ती करने के लिए फ्रेंड रिक्वेस्ट या फेसबुक पेज बनाता है। यह अनजान व्यक्ति आपको एक ईमेल भेजता है जिसमें वह आपको अपने उत्पादों की सूची और उनकी कीमतें भेजता है। अगर आप इन उत्पादों को खरीदना चाहते हैं तो उस अनजान व्यक्ति की दी गई ईमेल आईडी पर पैसे भेजने होंगे। जब आप पैसे भेजते हैं तो अनजान व्यक्ति गायब हो जाता है और आपको उत्पाद नहीं मिलता है, या फिर धोखेबाजों द्वारा आपकी फर्जी प्रोफाइल बनाई जाती है और आपके दोस्तों को पैसे मांगने के मैसेज भेजता है।
Four online form fraud. Online form fraud. इस फ्रॉड में कंपनी द्वारा आपको एक ईमेल भेजा जाता है जिसमें आपसे कुछ जानकारी मांगी जाती है। यह ईमेल देखने में असली लगता है लेकिन असल में यह फर्जी है। जब आप उस ईमेल में जानकारी भरते हैं तो आपको एक ऑनलाइन फॉर्म पर ले जाया जाता है जो आपकी व्यक्तिगत जानकारी जैसे नाम, पता, फ़ोन नंबर और बैंक खाते की जानकारी माँगता है। आपको बताया जाता है कि यह जानकारी कंपनी के डेटाबेस में सुरक्षित रहेगी और यह वास्तव में वास्तविक लगती है। लेकिन इसके बाद लोग नकली व्यवसायों और अन्य ऑनलाइन धोखाधड़ी के लिए आपकी व्यक्तिगत जानकारी का उपयोग करने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। फाइव नकली ऑनलाइन दुकान। इस धोखाधड़ी में आपको एक दुकान या वेबसाइट का लिंक भेजा जाता है जहां आप वास्तविक उत्पादों या सेवाओं के बजाय उत्पाद या सेवाएँ खरीद सकते हैं। ऐसी ऑनलाइन दुकानों में आपको मूल उत्पाद नहीं मिलेगा और आप इससे संबंधित सेवा भी प्राप्त नहीं कर पाएँगे। इस प्रकार की धोखाधड़ी में आप वास्तविक उत्पादों के लिए भुगतान करते हैं लेकिन बदले में आपको कुछ नहीं मिलता है। Six online job fraud. इस तरह के online fraud में दुर्भाग्य से कई लोगों के पास अचानक जॉब के मैसेज या ईमेल आते हैं। उन्हें बताया जाता है कि उनके पास कुछ सीधी सादी नौकरियाँ हैं और वे इन नौकरियों के लिए अपनी जानकारी जैसे रिज्यूमे और अन्य व्यक्तिगत जानकारी भेज दे। बाद में आपको आगे बढ़ने के लिए अपने बैंक खाते की जानकारी जैसे नाम, पता और बैंक खाता संख्या भेजने के लिए कहा जाता है। आपको एक विश्वसनीय ऑनलाइन कंपनी या विश्वसनीय अनुसूचित बैंक द्वारा अगले चरण के लिए संकेत दिया जाता है। इस प्रकार की धोखाधड़ी में आपके बैंक खाते से पैसा निकाल लिया जाता है और नौकरी के नाम पर कुछ नहीं किया जाता है। सेवन ऑनलाइन डेटिंग फ्रॉड। इस तरह के online fraud में आपको एक ऐसे व्यक्ति के मैसेज मिलते हैं जो आपका दिल जीतने का दावा करता है। ये लोग आपका ध्यान आकर्षित करने और आपसे प्यार करने का दावा करने के लिए भावुक कहानियों के साथ आपसे संपर्क करते हैं। ये लोग आपसे बातचीत करने और अपने जीवन से कुछ साझा करने का अनुरोध करते हैं। उन्हें आपको यह बताने के लिए तस्वीरें और वीडियोग्राफ भेजने के लिए कहा जाता है कि आप अच्छा समय बिता रहे हैं। बाद में ये व्यक्ति भविष्य में आपके मित्र होने का दावा करते हुए आपसे पैसे भी मांग सकते हैं। जैसे वह अस्पताल में फंसा हुआ है और उसे कुछ पैसों की जरूरत है और फिर वह आपसे पैसे मांगेगा। इन फ्रॉड में व्यक्ति आपसे पैसे माँगता है और आपके साथ अन्य फ्रॉड करता है जिससे आपके खाते से पैसे निकल जाते हैं।
Eight phone fraud. Phone fraud एक और online fraud है, जिसमें जालसाज फोन कॉल करके अपने शिकार को बरगलाते हैं और उन्हें तरह तरह की जानकारी या पैसे के लिए निशाना बनाते हैं। इसमें जालसाज अपने पीड़ितों को असली दिखने वाली कंपनियों या सरकारी संस्थाओं के नाम से बुलाते हैं। इस प्रकार के फोन कॉल्स में धोखेबाज अपने पीड़ितों को विभिन्न विवरण देने के लिए बरगलाते हैं, जैसे कि स्वयं की पहचान करना या अपनी वित्तीय जानकारी देना। जालसाज भी अपने पीड़ितों को ऐसी कॉल्स से पैसे निकालने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। Nine social media fraud. Social media fraud एक और online fraud है जिसमें जालसाज पीड़ितों के सोशल मीडिया अकाउंट की जानकारी चुरा लेते हैं। वे यूजर्स के नाम, फोटो, फॉलोअर्स और अन्य डिटेल्स का क्लोन बनाने की कोशिश करते हैं और इससे वे पीड़ितों को ठग सकते हैं। इसके अलावा जालसाज सोशल मीडिया खातों के माध्यम से फर्जी लिंक साझा करते हैं जो पीड़ितों को नुकसान पहुंचाने के लिए बनाए गए हैं। जालसाज आपकी संवेदनशील जानकारी जैसे ईमेल, पासवर्ड और विवरण चुराने के लिए सोशल मीडिया खातों का उपयोग करते हैं। टेन फॉलोअर्स खरीदें। आजकल सोशल मीडिया पर फॉलोअर्स का काफी महत्व हो गया है। उदाहरण के लिए, बड़ी संख्या में अनुयायी होने से आपको एक बड़े संगठन द्वारा काम पर रखने का मौका मिल सकता है। जालसाज इस लालच का फायदा उठाकर असली फॉलोअर्स को खरीदने का ऑफर देते हैं। फॉलोअर्स खरीदने का दावा करते हुए ये पीड़ितों से फॉलोअर्स और लाइक बढ़ाने के लिए पैसे मांगते हैं, लेकिन वे असली फॉलोअर्स नहीं होते। इन जालसाज कंपनियों का उद्देश्य पीड़ितों की संवेदनशील जानकारी जैसे क्रेडिट कार्ड या बैंक खाते का विवरण चुराना है। 11 इंटरनेट लॉटरी फ्रॉड। इस फ्रॉड में आपको एक ईमेल या फोन कॉल के माध्यम से बताया जाता है कि आपने एक इंटरनेट लॉटरी जीती है और आपको अपना पुरस्कार प्राप्त करने के लिए फीस का भुगतान करना होगा। आपको फीस के लिए एक लिंक दिया जाएगा जहां आप अपनी जानकारी और भुगतान विवरण दर्ज कर सकते हैं। इस घोटाले में आपके साथ धोखा किया जाता है क्योंकि यह लॉटरी मौजूद नहीं है और फीस जमा करने के बाद आपको कोई राशि नहीं मिलती है। 12. व्हेलिंग फ्रॉड। व्हेलिंग फ्रॉड में धोखेबाज आपको भारत के बाहर किसी देश में जीते गए धन के बारे में बताते हैं। बदले में वे आपसे कुछ पैसे मांगते हैं ताकि वे वहां से पैसे निकाल सकें। 13 टैक्स फ्रॉड। टैक्स फ्रॉड में धोखेबाज आपको एक ईमेल भेजते हैं जिसमें आपको बताया जाता है कि आपको अपने टैक्स रिफंड का दावा करने के लिए कुछ जानकारी प्रदान करने की आवश्यकता होगी। स्कैमर्स आपको बताएंगे कि आप अपने करों पर कुछ गलतियां कर रहे हैं और आपको उन्हें चुकाना होगा। वे आपको एक लिंक भेज सकते हैं जहां आपको उनकी साइट की तरह अपना क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड दर्ज करना होगा।
जब आप अपनी जानकारी प्रदान करते हैं तो वे आपकी जानकारी चुरा सकते हैं और आपके खाते से पैसा निकाल सकते हैं। 14. प्रीमियम एसएमएस फ्रॉड। इस फ्रॉड में आपको एक संदेश भेजा जाता है जिसमें दावा किया जाता है कि आपने कुछ प्रीमियम सेवाओं का उपयोग नहीं किया है और अगले महीने से आपके खाते से कुछ राशि काट ली जाएगी। इस संदेश में एक लिंक है जिसे आपको क्लिक करने की आवश्यकता है और फिर आपको अपनी प्रोफ़ाइल और क्रेडिट कार्ड की जानकारी दर्ज करनी होगी। जैसे ही आप प्रीमियम का भुगतान करोगे, आपके खाते से राशि काट ली जाएगी, लेकिन आपको कोई सेवा प्रदान नहीं की जाएगी। 15 रेंटल फ्रॉड। इस स्कैम में लोगों को मकान या अन्य चीज़ें किराए पर देने के लिए ठगा जाता है। धोखाधड़ी के तहत दुर्लभ या विशिष्ट वस्तुओं की पेशकश की जाती है और आसान भुगतान विकल्पों के साथ किराए पर दी जाती है। जब लोगों ने भुगतान कर दिया तो उन्हें पता चला कि ऐसी कोई वस्तु नहीं है और उनके साथ धोखा हुआ है। 16 Netflix Amazon account fraud. इस फ्रॉड में लोगों को फर्जी नेटफ्लिक्स अकाउंट बेच दिया जाता है। जालसाजों द्वारा नकली खाते बनाए जाते हैं और फिर आपको बेच दिए जाते हैं। आप अपना पैसा देते हैं, लेकिन जब आप अपने खाते में साइन इन करने का प्रयास करते हैं तो आपको पता चलता है कि यह एक नकली खाता है और उन्होंने आपको धोखा दिया है। 17 फ्री मोबाइल लैपटॉप फ्रॉड। इस फ्रॉड में लोगों को फ्री मोबाइल या लैपटॉप ऑफ़र दिया जाता है। आपको मुफ़्त मोबाइल देने के लिए कहा जाता है या आपको मुफ़्त मोबाइल वाउचर मिलता है जो एक समय सीमा के बाद मिलता है। लेकिन यह घोटाला हो जाता है और जालसाजों द्वारा आपको मुफ़्त मोबाइल या वाउचर नहीं दिया जाता है। बदले में जालसाज आपकी निजी जानकारियाँ चुरा लेते हैं। 18 क्यूआर कोड फ्रॉड। आज के समय में लगभग हर कोई यूपीआई और यूपीआई आधारित पेमेंट ऐप जैसे फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे आदि का इस्तेमाल करता है। ये स्कैमर्स ऐसे लोगों से संपर्क करते हैं जिन्होंने अपने किसी पुराने प्रोडक्ट जैसे एसी, स्मार्ट वॉच, स्मार्टफ़ोन आदि को बेचने के लिए OLX जैसी साइट्स पर लिस्ट किया हुआ है। इसके बाद वह उन्हें अपना फेक आईडी प्रूफ दिखाता है और खुद को एक पेशेवर व्यक्ति बताता है। फिर स्कैमर एडवांस पेमेंट करने के लिए सामने वाले व्यक्ति से उसकी यूपीआई आईडी माँगता है और जब वह स्कैमर को अपनी यूपीआई आईडी दे देता है क्योंकि सामने वाले को लगता है कि उसे पेमेंट मिल रहा है। जब वह व्यक्ति भुगतान अनुरोध स्वीकार करता है और यूपीआई पिन दर्ज करता है तो उनके खाते से पैसा भुगतान अनुरोध करने वाले व्यक्ति के पास चला जाता है।
19 KYC fraud. इस फ्रॉड के तहत स्कैमर्स ऐसे लोगों को टारगेट करते हैं जिनका खुद का बैंक अकाउंट है। सबसे पहले उन्हें कॉल करते हैं और उन्हें बताते हैं कि आपके बैंक अकाउंट का केवाईसी पूरा नहीं हुआ है और उन्हें केवाईसी पूरा करने की ज़रूरत है। इसे पूरा कराने के लिए बैंक खाते से जुड़ी जानकारी देनी होगी। जालसाज इस तरह की बातों में फंसाकर भोले भाले लोगों से उनकी बैंक डिटेल जान लेते हैं और बैंक में मौजूद सारा पैसा खाली कर देते हैं। ट्वेंटी सर्च इंजन के परिणाम में हेरफेर। कई लोग अपने बैंकों, बीमा कंपनियों और व्यापारियों के संपर्क विवरण प्राप्त करने के लिए सर्च इंजन का सहारा लेते हैं। यह आमतौर पर बहुत अच्छी तरह से काम करता है, लेकिन कभी-कभी जालसाज एसईओ जैसी तकनीकों का उपयोग वास्तविक वेबसाइट पर हेरफेर किए गए क्रेडेंशियल्स को रैंक करने के लिए करते हैं। ग्राहकों को मूल बैंक वेबसाइट के बजाय नकली वेबसाइटों पर ले जाते हैं और जहां ग्राहक गलत नंबर लेते हैं। onlinescam से बचने के आवश्यक उपाय। जिम्मेदारी से कार्य करें। यदि आपके पास अनुभव नहीं है तो आप किसी ऐसे व्यक्ति से सलाह ले सकते हैं जो ऑनलाइन सुरक्षा और सुरक्षा के बारे में अधिक जानता हो। असामान्य ईमेल या संदेश न खोलें। किसी साइट के लिंक पर क्लिक करने से पहले यह देख लें कि लिंक कहां से आ रहा है। अपना नाम और किसी भी खाते की जानकारी किसी ऐसे व्यक्ति के साथ साझा न करें जिसे आप नहीं जानते हैं। ईमेल सूचनाएं जांचें। आप कभी-कभी नकली ईमेल अधिसूचनाएं देखते हैं जहां आपको अपने खातों के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए कहा जाता है। इसलिए आपको उन्हें जांचने की आवश्यकता है कि वे सही हैं या नहीं। ईमेल या सोशल मीडिया के माध्यम से कभी भी संवेदनशील डेटा जैसे बैंक खाते, क्रेडिट कार्ड की जानकारी आदि साझा न करें। एक सुरक्षित पासवर्ड बनाएं। आप अपने बैंक खातों को सुरक्षित करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखें। एक सुरक्षित पासवर्ड बनाने के लिए आप एक अद्वितीय पासवर्ड बनाते हैं जो अक्षर, संख्या और विशेष वर्णों का उपयोग करता है। आप अपना पासवर्ड भी नियमित रूप से बदल सकते हैं। अपने खातों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए दो चरणीय सत्यापन, टूफा जैसे सुरक्षा उपकरणों का उपयोग करें। antivirus सॉफ्टवेयर का उपयोग करें। आपको कंप्यूटर, स्मार्टफोन, टैबलेट आदि में antivirus और फायरवॉल सुरक्षा सॉफ्टवेयर का उपयोग करना चाहिए। यह आपके उपकरणों की सुरक्षा करता है और आपको अधिक सुरक्षा प्रदान करता है।
स्मार्ट तरीके से ऑनलाइन खरीदारी करें। अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं तो आपको स्मार्ट तरीके से खरीदारी करनी चाहिए। जब आप कुछ खरीदते हैं तो कुछ वेबसाइटों के लिए आपको अपना क्रेडिट कार्ड या बैंकिंग जानकारी प्रदान करने की आवश्यकता होती है। ऑनलाइन खरीदारी करने से पहले सुनिश्चित करें कि साइट सत्यापित है। एक सत्यापित साइट के लिए वेबसाइट के यूआरएल में H T T P S slash slash शब्द होना चाहिए जो एस एस एल प्रमाण पत्र के साथ आता है। आवश्यकता पड़ने पर ही अपनी जानकारी दें। कभी-कभी संदिग्ध साइटों द्वारा आपसे आधार कार्ड या पासपोर्ट नंबर जैसी आपकी जानकारी देने का अनुरोध किया जाता है। इस प्रकार आपको यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि आप सत्यापन प्रक्रिया के बारे में जानें और साइट को सत्यापित करें। माता-पिता से सलाह लें। यदि आप युवा हैं तो अपने माता-पिता से उनके सुझाव मांगें। माता-पिता के पास अधिक अनुभव और समझ है और वे आपको ऑनलाइन सुरक्षा के बारे में अधिक बुद्धिमानी से बता सकते हैं। केवल आधिकारिक वेबसाइटों का उपयोग करें। अपने बैंक खाते और अन्य ऑनलाइन खातों के लिए अपने संबंधित सेवा प्रदाता की आधिकारिक वेबसाइट का ही उपयोग करें। सोशल मीडिया या ईमेल से भेजे गए लिंक पर कभी भी क्लिक न करें। आपको उस वेबसाइट में साइन इन करना चाहिए जिसके बारे में आप पहले से जानते हैं। किसी प्रचार संदेश या आपको भेजे गए लिंक के माध्यम से किसी साइट के बारे में जानकारी प्राप्त न करें। सतर्क रहें। किसी भी लेख या वेबसाइट पर दी गई जानकारी की सत्यता की जांच कर लें। इंटरनेट पर कुछ लोग गलत जानकारी फैलाते हैं ताकि लोगों को लूटा जा सके। लॉटरी जीतने वाले किसी भी मैसेज पर विश्वास न करें। कुछ धोखेबाज आपको धोखा देंगे और अपनी जीती हुई राशि के लिए पैसे मांगेंगे। आपके संदेश बॉक्स में अवांछित रूप से आने वाली कोई भी चीज़ कभी भी डाउनलोड न करें। यह डाउनलोड वायरस या मेलवेयर हो सकता है। नियमित रूप से अपडेट करें। अपने सॉफ्टवेयर और ऑपरेटिंग सिस्टम को नियमित रूप से अपडेट रखें। अपडेट अपने गैर आधिकारिक लॉगिन पेज की जांच करें। कभी-कभी ऑनलाइन स्कैमर लोगों को नकली लॉगिन पेज पर ले जाते हैं, इसलिए सभी ऑनलाइन खातों में लॉगिन करने से पहले आधिकारिक लॉगिन पेज का ही उपयोग करें। बैंक की सुरक्षा अधिनियमों को अच्छी तरह समझें। अपने बैंक की सुरक्षा अधिनियमों को अच्छी तरह समझें और संबंधित जानकारियों को कभी भी दूसरों के साथ न साझा करें। फ़ोन नंबर की सत्यता की पुष्टि करें। कभी-कभी ऑनलाइन स्कैमर लोगों को फर्जी फ़ोन नंबर पर कॉल करने के लिए बरगलाते हैं। ऐसे में आपको फ़ोन नंबर की सत्यता की पुष्टि करनी चाहिए और अनजान फ़ोन कॉल्स का जवाब नहीं देना चाहिए और कभी भी अपनी निजी जानकारी साझा नहीं करनी चाहिए।
सुरक्षित इंटरनेट कनेक्शन का उपयोग करें। सुरक्षित इंटरनेट कनेक्शन का उपयोग करने से आपको अपने ऑनलाइन खातों को सुरक्षित रखने में मदद मिलती है। सुरक्षित कनेक्शन के लिए वीपीएन का उपयोग करें। टैक्स फ्रॉड से बचने के लिए आपको कभी भी अपनी व्यक्तिगत जानकारी को किसी भी तरह से साझा नहीं करना चाहिए और केवल आधिकारिक वेबसाइटों या टैक्स से संबंधित या अतिरिक्त इसी तरह के विवरण का संदर्भ लेना चाहिए। यदि आपको लगता है कि आपके करों में कोई समस्या है, तो आपको अपने कर सलाहकार से संपर्क करना चाहिए। यदि आप किसी ऑनलाइन घोटाले के शिकार हो जाते हैं, तो तुरंत अपने बैंक या पुलिस विभाग से संपर्क करें। ऑनलाइन धोखाधड़ी संबंधी मामलों में पीड़ित को शिकायत करने के लिए one lakh fifty five thousand two hundred sixty dial करना होगा। जिस तरह 112 हेल्पलाइन नंबर साइबर ठगी के शिकार लोगों की तुरंत मदद करते थे, इसी तरह आपात स्थिति में भी यह नंबर मदद करेगा। इन सभी उपायों का उपयोग करके आप अपने ऑनलाइन खाते को सुरक्षित रख सकते हैं और ऑनलाइन घोटालों से बच सकते हैं। इन उपायों का पालन करना अपने आप में बहुत फायदेमंद होगा और आपको onlinescam से बचाएगा। आशा है आपको ये Video पसंद आई होगी। अगर आपको ये Video अच्छी लगी है तो इस Video को Like, Share करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।